नमस्कार, मैं हूं नितेश उपाध्याय और आप देख रहे हैं Story How. मनुष्य और विज्ञान ने आज भले ही कितनी भी तरक्की कर ली हो, लेकिन फिर भी वैज्ञानिक आज तक अंतरिक्ष के सभी गूढ़ रहस्यों को नहीं जान पाए हैं। हम ब्रह्मांड के एक बहुत छोटे से अंश मात्र हिस्से के बारे में ही जानते हैं। बिग बैंग थ्योरी के अनुसार तो ब्रह्मांड का अभी भी प्रसार हो रहा है। वैज्ञानिक संस्थान भी अंतरिक्ष के बारे में रोज ही कुछ नया आम लोगों तक साझा करते हैं। अब हाल ही में nasa ने खुलासा किया है कि जल्द ही पृथ्वी के पास एक क्षुद्र ग्रह गुजरने वाला है। nasa का कहना है कि तेरह अप्रैल दो हज़ार उनतीस को अपोफिस क्षुद्र ग्रह धरती के नजदीक से गुजरने की संभावना है। कहा जा रहा है कि पृथ्वी के निकट से गुजरने वाले इस खतरनाक क्षुद्र ग्रह का व्यास तीन सौ सत्तर मीटर है। साथ ही चिंता की बात यह है कि इसके पृथ्वी से टकराने की भी प्रबल संभावनाएं मौजूद हैं। अनुमान है कि यह क्षुद्र ग्रह पृथ्वी से बत्तीस हजार किलोमीटर की दूरी पर होगा, पर कुछ परिस्थितियों में यह धरती के अधिक पास भी आ सकता है। isro ने भी इस क्षुद्र ग्रह पर अपना बयान दिया है। isro के वैज्ञानिकों ने कहा कि isro दो हज़ार उनतीस में पृथ्वी से बत्तीस हजार किलोमीटर की दूरी होने पर apophis asteroid का अध्ययन करने के लिए किसी न किसी क्षमता में काम करने पर विचार कर रहा है, ताकि asteroid को पृथ्वी पर गिरने से रोकने के लिए गृह रक्षा प्रयासों की तैयारी की जा सके। ऐसा पहली बार नहीं है कोई क्षुद्र ग्रह पृथ्वी के पास से गुजर रहा हो, पहले भी ऐसी घटनाएं हो चुकी हैं। पिछली बार asteroid से एक सौ सोलह साल पहले तीस जून उन्नीस सौ आठ को साइबेरिया के पास विस्फोट हुआ था। यह विस्फोट साइबेरिया के एक सुदूर स्थान तुंगुस्का में हुआ था, जिसकी वजह से करीब बाईस सौ वर्ग किलोमीटर जंगल नष्ट हो गया था और आठ करोड़ से ज्यादा पेड़ जल गए थे। साइबेरिया की इस घटना के कारण ही अंतरिक्ष समुदाय द्वारा हर साल तीस जून को asteroid डे मनाया जाता है। ऐसा भी कहा जाता है कि जब जब ये धरती से क्षुद्र ग्रह टकराता है तो कई प्रजातियां विलुप्त हो जाती हैं। साथ ही इस बात की भी परिकल्पना है कि ऐसे ही किसी विस्फोट के कारण धरती से डायनासोर विलुप्त हो गए थे। isro के अध्यक्ष एस सोमनाथ ने तीस जून को आयोजित क्षुद्र ग्रह दिवस दो हज़ार चौबीस के अवसर पर बेंगलुरु में आयोजित एक अंतर्राष्ट्रीय कार्यशाला को संबोधित करते हुए कई बातें कही। उन्होंने कहा कि हमारा जीवन काल सत्तर अस्सी साल का होता है और हम अपने जीवन काल में ऐसी कोई आपदा नहीं देखते हैं, इसलिए हम ये मानकर चलते हैं कि ऐसा होने की संभावना नहीं है। अगर आप दुनिया और ब्रह्मांड के इतिहास को देखें तो ग्रहों की ओर क्षुद्र ग्रह के पहुंचने की घटना अक्सर होती रहती है। मैंने गुरुवार को टकराने वाले क्षुद्र ग्रह को शूमेकर लेवी से टकराते देखा है। अगर पृथ्वी पर ऐसी कोई घटना होती है तो हम सभी विलुप्त हो जाएंगे। ये वास्तविक संभावना है। हमें खुद को तैयार करना चाहिए, हमें इसके विकल्प खोजने होंगे। इसलिए प्रौद्योगिकी विकसित करने की आवश्यकता है।
भविष्यवाणी करने की क्षमता बढ़ाने की आवश्यकता है। इसे विक्षेपित करने के लिए वहां भारी प्रोब्स भेजने की क्षमता, अवलोकन में सुधार और एक प्रोटोकॉल के लिए अन्य देशों के साथ संयुक्त रूप से काम करने की आवश्यकता है। साथ ही उन्होंने कहा कि वर्ष दो हज़ार उनतीस में जब अपोफिस आएगा तो हम इस asteroid से मिलेंगे, तब ये पृथ्वी के बहुत नजदीक होगा। ये मानवता के लिए asteroid के साथ काम करने का सिर्फ एक बार का अवसर होगा। भारत को ऐसे प्रयासों का हिस्सा होना चाहिए। ये अभी तक तय नहीं हुआ है कि हमें किस तरह से भाग लेना चाहिए। तो अब देखना है कि भारत और अन्य देश आगे संयुक्त रूप से क्या कदम उठाते हैं और अपनी राय हमारे साथ जरूर साझा करें। आपको क्या लगता है, क्या ये क्षुद्रग्रह सच में पृथ्वी के किसी भाग से टकराएगा या सही तरीके से निकल जाएगा? इस खबर के बारे में हर नया अपडेट जानने के लिए जुड़े रहें Story How के साथ।